हेलो बच्चों, मैं सत्यम सर आप सभी का स्वागत करता हूं आपके अपने प्यारे physics gyaan mukesh nayak चैनल पर। तो चलो हम लोग motion in plane chapter पढ़ रहे हैं। लास्ट लेक्चर में हम लोगों ने कुछ बेसिक टर्म्स के बेसिक टर्म्स के साथ साथ कुछ क्वेश्चंस भी सॉल्व कर लिए थे, जो कि क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट था और बेसिक कॉन्सेप्ट ही इन्वॉल्व था वैसे तो उस क्वेश्चन में। देखो motion in plane के क्वेश्चन सॉल्व करने के लिए ना कुछ नहीं होता है, बहुत सिंपल सिंपल सी चीज़ें होती है। जैसे जैसे आगे चलेंगे वैसे वैसे आपको ट्रिक्स तो बताऊंगा ही मैं, उसका कोई प्रॉब्लम नहीं है, टेंशन भी नहीं लेना है आप लोगों को। और चैप्टर बहुत ईजी है क्योंकि कुछ चीज़ें होती है जैसे वेलोसिटी है, एक्सेलरेशन, टाइम, डिस्प्लेसमेंट, इन सब चीज़ों को आप अगर अच्छे से समझ लो और रिलेट कर पाओ ना तो सॉल्व हो जाते हैं क्वेश्चंस। तो चलो अभी हम लोग स्टार्ट करते हैं हमारे लेक्चर नंबर थ्री को motion in plane के, जिसमें हम लोग ग्राफिकल स्टडी के बारे में बहुत ज़्यादा डेप्थ में जाने वाले हैं। मैं आपको पहले ग्राफ का बेसिक्स बताऊंगा और एकदम अच्छे से हम लोग बेसिक्स कवर करने के बाद टॉपिक की ओर बढ़ेंगे ताकि हमें कोई प्रॉब्लम नहीं आएगा आगे। चलो तो स्टार्ट करते हैं। अभी देखो ग्राफ में क्या होता है ना, दो ही चीज़ें आती है। जब भी ग्राफ आएगा दो ही चीज़ें रहेगी। देखो जब भी ग्राफ आएगा तो ग्राफ आने पे दो ही चीज़ें होती है बेटा। ग्राफ आने पे या तो आप उसका स्लोप निकालते हो या तो आप उसका एरिया निकालते हो, ठीक है। ग्राफ आने पे क्या होता है, दो ही चीज़ें, या तो स्लोप होता है या तो एरिया होता है, ठीक है। ट्रिक भी बताऊंगा बट पहले बेसिक्स पढ़ लीजिएगा इसके। स्लोप मतलब क्या होता है, स्लोप का फॉर्मूला पता है आप लोगों को? स्लोप का फॉर्मूला tan theta होता है, ये देखा है आप लोगों ने? हाँ सर। एक और भी होता है y two minus y one divided by x two minus x one, देखा है ना, ये आपने स्कूल में पढ़ा हुआ है ये फॉर्मूले, ठीक है। तो then अभी हम लोग आगे बढ़ते हैं। इसमें ये y2 two minus Y one मतलब हम लोग इन शॉर्ट डेरिवेटिव की बात करते हैं तो इसमें हम लोग बोल सकते हैं कि ये चेंज है। ये क्या है, change. y2 two minus Y one मतलब y में चेंज, तो उसे मैं dy भी लिख सकता हूँ और x2 minus x one को मैं dx भी लिख सकता हूँ। तो स्लोप के जगह मैं dy by D x लिखूँ तो आपको प्रॉब्लम नहीं होना चाहिए, ये चीज़ क्लियर कर दो पहले, ठीक है। Then मुझे बताओ dy by D x मतलब क्या हुआ बेटा? dy by D x मतलब क्या हुआ भाई? dy by D x मतलब तो डेरिवेटिव हुआ। हाँ डेरिवेटिव हुआ। इसका मतलब जब भी स्लोप की बात आएगी तो मैं डेरिवेटिव लूंगा, खत्म। स्लोप की बात आएगी तो मैं क्या लूंगा, स्लोप की बात आने पर मैं डेरिवेटिव लेने वाला हूँ। हाँ सर ये तो क्लियर हो गया। एरिया आने पे क्या लूंगा, एरिया आने पे क्या लूंगा, अभी एरिया की बात करते हैं। देखो डेरिवेटिव और इंटीग्रेशन ऑपोजिट होते हैं और जब भी ग्राफ की चीज़ आएगी आपको क्वेश्चन में टॉपिक पढ़ोगे तो स्लोप और एरिया सबसे इंपॉर्टेंट रहेगा। मैं और ट्रिक नहीं बताया हुआ अभी आप लोगों को। जब भी एरिया आएगा ना, एरिया मतलब क्या, हम लोग इंटीग्रेशन करने वाले हैं। क्या करने वाले बेटा, इंटीग्रेशन करने वाले, सिंपल सा चीज़ है।
डेरिवेटिव मतलब क्या? तोड़ना, ये मैंने आपको लास्ट चैप्टर में भी बताया। और इंटीग्रेशन मतलब क्या? जोड़ना। डेरिवेटिव मतलब तोड़ना और इंटीग्रेशन मतलब जोड़ना उन चीज़ों को, ठीक है। अभी इंटीग्रेशन करके एरिया मिलता है, डेरिवेटिव करके स्लोप मिलता है, ये आपको चीज़ क्लियर होनी चाहिए। ग्राफ आएगा तो या तो स्लोप या एरिया, बस खत्म। काइनेमेटिक्स मतलब motion in plane में हम लोग इसके अलावा ग्राफ पर बात नहीं करेंगे। Then बात आते हैं स्लोप के बारे में, ट्रिक बताऊंगा, जस्ट वेट। स्लोप के बारे में बात आती है, स्लोप पॉजिटिव कब होता है, स्लोप निगेटिव कब होता है, ठीक है, सिंपल सा चीज़ है। और इंक्रीजिंग डिक्रीजिंग तो हम लोग देख लेंगे, क्योंकि स्लोप मतलब टैन थीटा वाला भी फॉर्मूला हमें यूज आने वाला है, ठीक है। स्लोप का बात हो रहा था, इंक्रीजिंग डिक्रीजिंग कब होता है, या कांस्टेंट कब होता है, जीरो कब होता है, इन्फिनिटी कब होता है। देखो चार टाइप के ग्राफ बन सकते हैं, स्लोप के लिए बता रहा हूँ बस। या ऐसे होगा, ऐसा भी हो सकता है, ऐसा भी हो सकता है, और एट लास्ट ऐसा भी होगा। वैसे देखा जाए तो ये ग्राफ का आपको अभी काम नहीं आएगा, 12th में थर्मोडायनेमिक्स में आएगा, इवन दो मैं बता देता हूँ आपको। स्लोप मतलब टैन थीटा होता है, मतलब सिंपल सा चीज बताता हूँ आपको। ये जो थीटा है ना, ये थीटा आप मेजर कर जाते हो और स्लोप निकाल लेते हो। इधर कौन सा थीटा होगा, इधर ये वाला थीटा होगा, इधर भी ये थीटा होता है और इधर भी ये थीटा होता है। इधर तो थीटा ऑलमोस्ट 90 डिग्री ही है ना वर्टिकल लाइन के केस में। तो बस स्लोप के बारे में क्या पढ़ना है पता है, स्लोप के बारे में इतना ही पढ़ना है। स्लोप पॉजिटिव होता है, निगेटिव होता है, जीरो होता है या इन्फिनिटी होता है। पहली बात, पॉजिटिव निगेटिव अगर है तो इंक्रीजिंग है, डिक्रीजिंग है। इंक्रीजिंग डिक्रीजिंग हम लोग आगे पढ़ने वाले हैं, अभी बस पॉजिटिव निगेटिव देख लो। स्लोप म्हणजे काय म्हणतो आपण मराठीमध्ये, स्लोपला आपण मराठीत उतार म्हणतो, उतार, बरोबर है। तो मुझे बताओ यार, यहाँ पे स्लोप है क्या? उतार ही नहीं है यहाँ पे मराठी में बोला जाए तो। स्लोप कितना है यहाँ पे, तो इस केस में स्लोप हो जाएगा जीरो। अच्छा, ऊपर चढ़ता हुआ ग्राफ है तो स्लोप पॉजिटिव लेना है। क्या बताया मैंने, ऊपर चढ़ता हुआ ग्राफ है तो स्लोप पॉजिटिव लेना है, और उतरता हुआ ग्राफ है तो स्लोप निगेटिव लेना है। क्यों? क्योंकि ये थीटा एक्यूट है और tan 90 डिग्री से कम अगर है तो पॉजिटिव होता है, tan 90 से ज़्यादा ऑब्ट्यूस और वो निगेटिव होता है। सिंपल सा रीजन है, नहीं तो डायरेक्ट याद कर लो, बढ़ता हुआ ग्राफ है, ऊपर चढ़ता हुआ ग्राफ है तो स्लोप हो जाएगा पॉजिटिव, इधर स्लोप हो जाएगा निगेटिव। ये हो गया क्लियर। Then इधर 90 डिग्री है ना स्लोप, तो tan 90 कितना होता है, इन्फिनिटी, तो यहाँ पे स्लोप इन्फिनिटी। वैसे भी वर्टिकल लाइन का स्लोप इन्फाइनाइट ही होता है, स्लोप ही नहीं होता है भाई वर्टिकल लाइन को कहाँ से निकालोगे। ये आपका बेसिक सा चीज़ हो गया स्लोप और एरिया के बारे में। Then एक चीज़ जो ट्रिक बताने वाला था, जब भी आप स्लोप निकालना चाहते हो तो स्लोप निकालना चाहते हो तो सिंपली आप क्या कैसे देखोगे इस ग्राफ का स्लोप क्या देगा और इस ग्राफ का एरिया क्या देगा। तो स्लोप के लिए वाई एक्सिस और एक्स एक्सिस वाले टर्म का डिवाइड कर दो, आप डिवाइड कर दो और इसके बाद जो आपको टर्म मिल रहा है ना वो टर्म आपका आंसर रहेगा आपके क्वेश्चन का, कि वाई एक्सिस और एक्स एक्सिस वाली टर्म डिवाइड करके क्या मिलता है, आगे देखेंगे अभी। और एरिया अगर चाहिए ना आपको तो एरिया में क्या करना है, वाई एक्सिस वाली टर्म multiplied by x axis वाली टर्म। बस दो टर्म्स मल्टीप्लाई कर दो, एक वाई एक्सिस वाली टर्म और एक एक्स एक्सिस वाली टर्म। दो टर्म्स को मल्टीप्लाई करोगे तो एरिया मिलेगा, डिवाइड करोगे तो स्लोप मिलेगा, ठीक है। चलो तो अभी हम लोग ज़्यादा समय इस पे नहीं गवाएंगे, ये बेसिक सा चीज़ आपको क्लियर होना चाहिए। तो अभी हम लोग बढ़ते हैं हमारे टॉपिक पर, ठीक है। जस्ट वेट, एक बार देख लीजिएगा, कोई डाउट वगैरह लग रहा है आपको इसमें तो। चलो अभी स्टार्ट होती है हमारी ग्राफिकल स्टडी ऑफ मोशन। वैसे देखा जाए तो ग्राफिकल स्टडी हम लोग बाद में भी पढ़ सकते हैं, पहले इक्वेशन वगैरह पढ़े तो और अच्छे से समझ में आता है, बट हम लोग बुक के सीक्वेंस से ही चल रहा है, कोई प्रॉब्लम नहीं आएगा आप लोगों को। चलो अभी ग्राफ किस किस के बीच में दिया है ध्यान देना, मैं ग्राफ हर एक ग्राफ ड्रॉ करूंगा अपने हाथ से ताकि आपको समझ में आए। ग्राफ दिया है बेटा एक्स और टी के बीच में। एक्स और टी मतलब क्या? एक्स मतलब चेंज इन पोजीशन, एक्स मतलब क्या होता है? चेंज इन पोजीशन, और टी मतलब बताने का जरूरत नहीं है, टी मतलब बताने का जरूरत नहीं है, टी मतलब टाइम होता है, ठीक है। Then ध्यान देना ये ग्राफ इस तरह से है, इस तरह से ग्राफ का मतलब क्या है? समय किसी के लिए रुकता नहीं है, ये चीज़ याद रखना ग्राफ्स में। क्या याद रखोगे? समय किसी के लिए नहीं रुकता है, टाइम किसी के लिए नहीं रुकने वाला है, टाइम हमेशा बढ़ने ही वाला है। कम होता है क्या भाई कभी टाइम? मान लो आपको यहाँ से कहीं जाना है, दो घंटों में जाना है, तो आप बोलोगे क्या दो घंटे में जाना है, अभी चल रहे एक घंटे में जाना है, ऐसा मतलब टाइम किसी के लिए कम नहीं होता है ना। अगर अभी दो बज रहे और आधे घंटे बाद देखूँ तो कोई बोलेगा क्या वन थर्टी हुआ है भाई, अरे टू थर्टी होगा ना, समय नहीं रुकता है। अच्छा टाइम तो वैसे भी बढ़ ही रहा है इस ग्राफ में भी। पोजीशन पे बात करते हैं तो इस ग्राफ से क्या पता चल रहा है, एक पोजीशन फिक्स है, कोई भी टाइम ले लो, मान लो ये टाइम टी वन ले लो fix position, T two time ले लो फिक्स पोजीशन। इसका मतलब क्या, position of object is constant with respect to time. Time के with respect to position of object constant है, तो इसे हम लोग क्या कहते हैं पता है, चेंज ही नहीं हो रहा है ना पोजीशन। अगर मैं यहीं पे खड़ा रहूं एक घंटे के लिए तो मैं रेस्ट पे कहलाऊंगा ना भाई। तो इस ग्राफ से आप कहते हो कि आपका ऑब्जेक्ट कहाँ है, रेस्ट पर, दिया हुआ भी है when object is at rest. ये ग्राफ समझ में आ गया बेटा। अच्छा इस ग्राफ के स्लोप के बारे में बात की जाए तो इसका स्लोप जीरो होता है। अगर कभी एक्स टी ग्राफ है और एक्स टी ग्राफ का स्लोप जीरो है तो समझ जाना स्लोप जीरो मतलब हॉरिजॉन्टल लाइन, और स्लोप जीरो हॉरिजॉन्टल लाइन मतलब क्या, आपका ऑब्जेक्ट रेस्ट पर है, बस बात खत्म। क्या हुआ, आपका ऑब्जेक्ट रेस्ट पर है, ये हो गया। Then आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट ग्राफ पर दिया है when object is moving with uniform velocity along positive x axis. कैसे पता चला देखते हैं, डरिए मत। चलो अभी हमारे पास तीन टर्म्स होते हैं, एक होता है एक्स, then एक होता है v velocity, ठीक है, इधर भी डिस्प्लेसमेंट लिख देते ताकि अच्छा लगेगा। डिस्प्लेसमेंट, वेलोसिटी और एक चीज होता है एक्सेलरेशन। और आपको अगर बताऊं ना तो ये आगे कॉन्सेप्ट्स में भी और यहाँ पर अभी ग्राफ्स में भी ये वाला स्लाइड सबसे इंपॉर्टेंट होने वाला है। ठीक है, देखो डिस्प्लेसमेंट मतलब x से दिखाते हैं मोस्टली, वेलोसिटी v से दिखाते हैं और एक्सेलरेशन a से दिखा रहे होते हैं। ठीक है, जैसे ही आप ऊपर से लेफ्ट टू राइट जाओगे तो आप स्लोप लेते हुए जाओगे। समझ में आ रहा है क्या? क्या बताया मैंने आपको? स्लोप लेते हुए जाओगे। इसका मतलब क्या पता है, अगर आपने एक्स टी ग्राफ लिया है, एक्स टी ग्राफ मतलब डिस्प्लेसमेंट और टाइम, तीनों भी ग्राफ टाइम के साथ ही बनाएंगे ऑलमोस्ट। एक्स टी ग्राफ लिया है, उसका स्लोप लोगे तो क्या मिलेगा आपको? वेलोसिटी मिलेगा। अच्छा ठीक है, then velocity मतलब वी टी ग्राफ अगर लोगे तो वी टी ग्राफ का स्लोप आपको एक्सेलरेशन देगा। सर ये कैसे पता चला? एक्सेलरेशन तो अभी पढ़े नहीं है। अरे बेसिक सा चीज़ तो हमें पता है कि वेलोसिटी मतलब क्या होता है, डिस्प्लेसमेंट अपॉन टाइम, मतलब dx by dt लिखते थे कि नहीं भाई? हाँ सर। और dx by dt को dy by dx के साथ कंपेयर करो ना, मतलब एक ऐसा ग्राफ x और t के बीच में, तो xt graph का स्लोप यही होगा ना, तो xt graph का स्लोप क्या देगा आपको? वेलोसिटी देगा यार। हाँ बात तो सही है सर। और वैसे ही वीटी ग्राफ का स्लोप आपको एक्सेलरेशन देने वाला है, ये चीज़ क्लियर है। Then उल्टा भी आ सकते हैं, उल्टा आएंगे तो डेरिवेटिव के उल्टा इंटीग्रेट करेंगे कि हम लोग इधर इंटीग्रेशन करेंगे। इसका मतलब क्या पता है, एटी ग्राफ का अगर आप इंटीग्रेशन करो तो आपको क्या मिलने वाला है? वेलोसिटी। वेलोसिटी नहीं मिलता है वैसे तो, चेंज इन वेलोसिटी कह सकते हो आप। क्या मिलने वाला है इसमें? चेंज इन वेलोसिटी मिलता है आपको। ठीक है, then अगर आप कभी वीटी ग्राफ का इंटीग्रेशन करते हो तो आपको चेंज इन पोजीशन मिलता है। किसका इंटीग्रेशन करोगे तो बेटा integration of VT graph, integration of VT graph करोगे तो क्या मिलने वाला है? चेंज इन पोजीशन, और उसी को हम लोग डिस्प्लेसमेंट कहते हैं ना बेटा। पोजीशन में चेंज हुआ तो शॉर्टेस्ट, शॉर्टेस्ट डिस्टेंस इनिशियल और फाइनल पॉइंट के बीच में, याद आया? आपकी महिला मित्र आपको बुला रही थी कॉफी पीने, याद आया लेक्चर? हाँ फर्स्ट लेक्चर आया होगा डिस्प्लेसमेंट का याद। चलो तो ये याद रखना, फिर से एक बार रिपीट कर देता हूँ। डिस्प्लेसमेंट एक्स टी ग्राफ का स्लोप लोगे तो वेलोसिटी मिलेगा, वेलोसिटी का वी टी ग्राफ का स्लोप लोगे तो क्या मिलना बेटा? एक्सेलरेशन मिलेगा 100%। और एक्सेलरेशन एटी ग्राफ का इंटीग्रेशन करोगे तो चेंज इन वेलोसिटी मिलेगा, और वीटी ग्राफ का इंटीग्रेशन करोगे तो चेंज इन पोजीशन मिलेगा। चलो अभी बढ़ते हैं आगे। ये चीज़ याद रखेगी आप लोगों को, ऐसा मैं उम्मीद रखता हूँ। चलो ये ग्राफ तो सिंपल था, इसीलिए ये ग्राफ पे ज़्यादा डिस्कशन करने का ज़रूरत नहीं था हमें। आगे बढ़ते हैं। When object is moving with uniform velocity, कैसे पता चला सर वेलोसिटी के बारे में? ग्राफ तो एक्स टी के बारे में है। वैसे ग्राफ थोड़ा सा टिल्ट हो चुका है, हम लोग ग्राफ को और अच्छे से बनाएंगे यहाँ पर।
ऐसा ग्राफ है, ठीक है। अभी सबसे पहली बात तो ग्राफ किसका है बेटा? एक्स टी ग्राफ का। एक्स टी ग्राफ का क्या क्या किया जा सकता है? कुछ नहीं किया जा सकता सर, सिर्फ स्लोप लिया जा सकता है। सर इंटीग्रेशन ये तो वी टी का है ना। सबसे इंपॉर्टेंट कौन सा ग्राफ बनने वाला है पता है आप लोगों को? सबसे इंपॉर्टेंट बनने वाला है वेलोसिटी का ग्राफ, क्योंकि वेलोसिटी के ग्राफ से स्लोप भी लिया जा सकता है, वेलोसिटी के ग्राफ से इंटीग्रेशन भी करके एरिया भी लिया जा सकता है। और डिस्प्लेसमेंट से एक्स टी ग्राफ से क्या मिलता है? सिर्फ स्लोप मिलता है। और मुझे बताओ भाई, एक्स टी ग्राफ का slope, slope of X T graph क्या देने वाला है आपको? Slope of X T graph मतलब D Y by D X होता है, बराबर। वाई एक्सिस पे क्या है? एक्स है, और एक्स एक्सिस पे क्या है? टाइम है। तो ये D x by D T मिलेगा आपको इसके स्लोप से। और भाई ये क्या होता है? ये वेलोसिटी होता है। मतलब इस ग्राफ का स्लोप क्या मिलेगा आपको? इस ग्राफ का स्लोप वेलोसिटी मिलेगा। अभी जब भी स्लोप की बात आएगी, मैंने आपको बेसिक बताया, स्लोप की जब भी बात आने वाली है, स्लोप की बात आएगी तो स्लोप या तो जीरो होगा, पॉजिटिव होगा, निगेटिव होगा। इनफाइनाइट इस केस में तो नहीं आएगा, बट याद रख लो, ठीक है। फिर जब स्लोप पॉजिटिव निगेटिव है तो देखना होगा इंक्रीजिंग है, डिक्रीजिंग है, कांस्टेंट है। तो वो कैसे? थीटा पे। थीटा का वैल्यू अगर सेम है हर एक पॉइंट पर, थीटा का वैल्यू अगर हर एक पॉइंट पर सेम है, थीटा मतलब क्या है? एक्स एक्सिस के साथ टेंजेंट का एंगल, टैन मतलब टेंजेंट। तो अगर थीटा कांस्टेंट है हर एक पॉइंट पे तो स्लोप कांस्टेंट है, ठीक है। तो मुझे बताओ, यहाँ पर अगर मैं स्लोप की बात करूँ तो ये एंगल अगर थीटा है तो यार इस पॉइंट पे भी देखोगे ना तो इस पॉइंट पे भी ये एंगल थीटा ही मिलेगा करस्पॉन्डिंग एंगल थ्योरम से। इस पॉइंट पे आओगे तो इस पॉइंट पे भी थीटा ही मिलेगा। तो मुझे बताओ बेटा, हर एक पॉइंट पे थीटा कैसा है? सर हर एक पॉइंट पे थीटा तो कांस्टेंट है, चेंज ही नहीं हो रहा है। मुझे बताओ थीटा कांस्टेंट है मतलब क्या? थीटा कांस्टेंट मतलब बेटा मैं कहना चाहता हूँ स्लोप कांस्टेंट है, बराबर ना? अरे उतार बघा, उतार या ग्राफचा, या ग्राफचा उतार कॉन्स्टंट आहे। <clears throat> कमी जास्त होतोय का? नहीं सर, कमी जास्त तर नहीं होता है, बस वही चीज़ कम ज़्यादा नहीं हो रहा है, मतलब कांस्टेंट है चीज़। और अगर इसका स्लोप कांस्टेंट है, इस ग्राफ का स्लोप वेलोसिटी देता है, स्लोप कांस्टेंट है, तो मुझे बताओ भाई वेलोसिटी भी क्या हो गया? कांस्टेंट हो गया। और यार लास्ट लेक्चर में देखा ना, वेलोसिटी कांस्टेंट मतलब it is not changing with time, it is not changing with time, मतलब समय के साथ वेलोसिटी अगर ना बदले तो उसे हम लोग कह देंगे वेलोसिटी कांस्टेंट है, फिक्स है। एग्जाम्पल ले लो तो कोई अगर वैल्यू ले लोगे ना तो स्लोप फिक्स है, मतलब वेलोसिटी का वैल्यू 20.5 मीटर पर सेकेंड ले लोगे तो ये कांस्टेंट रहेगा किसी भी टाइम पर। तो मुझे बताओ अगर वेलोसिटी कांस्टेंट है तो मोशन यूनिफॉर्म हुआ ना, यूनिफॉर्म नॉन यूनिफॉर्म भी देखा था हम लोगों ने, याद आया क्या? तो मुझे बताओ अगर कोई भी मोशन में वेलोसिटी कांस्टेंट है तो मोशन कैसे हो गया? यूनिफॉर्म मोशन, तो यूनिफॉर्म वेलोसिटी कहते हैं उसे। क्या कहते हैं बेटा? यूनिफॉर्म वेलोसिटी कहते हैं। चलो समझ में आया ये चीज़?
उम्मीद है ये चीज़ क्लियर हो गया होगा आप लोगों को। इस ग्राफ में कोई डाउट नहीं होगा अभी। और इस ग्राफ के स्लोप की बात की जाए तो स्लोप पॉजिटिव है निगेटिव है बेटा? स्लोप पॉजिटिव है और पॉजिटिव के साथ साथ कांस्टेंट है। ये हम लोग यहाँ पे लिख सकते हैं शॉर्ट में। और मैंने आपको ये पूरा डेप्थ में जाके बताया है, बुक में देखोगे ना नहीं समझ में आएगा, हंड्रेड परसेंट बता रहा हूँ। और ऐसे जाओगे ना तो C E T, NEET, JEE level तक के क्वेश्चन सॉल्व कर जाओगे, ठीक है। भरोसा ना हो ना, motion in plane होने के बाद कुछ क्वेश्चन सॉल्व करके देख लेना चाहिए, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं। When object moving with uniform velocity along negative x axis. अच्छा इधर पॉजिटिव एक्स एक्सिस भी बोला था ना, वो डिस्कशन करना रह गया ना, पॉजिटिव एक्स एक्सिस वाला। पॉजिटिव एक्स एक्सिस वाला मतलब क्या, मुझे बताओ स्लोप कैसा है इस ग्राफ का? स्लोप कैसा है बेटा? स्लोप पॉजिटिव है। स्लोप पॉजिटिव है मतलब वेलोसिटी कैसे होगा? पॉजिटिव। और भाई साइन कन्वेंशन याद आया? इधर जाएंगे तो पॉजिटिव वेलोसिटी, इधर जाएंगे तो निगेटिव वेलोसिटी, ऊपर जाएंगे तो पॉजिटिव, नीचे जाएंगे तो निगेटिव। तो मुझे बताओ ये पॉजिटिव एक्स एक्सिस मतलब क्या, इधर जा रहा है ना ऑब्जेक्ट, पॉजिटिव वेलोसिटी मतलब तो plus axis, plus x axis में जा रहा है, इसलिए इसे कहते हैं पॉजिटिव एक्स एक्सिस में आपका मोशन हो रहा है। उम्मीद है ये चीज़ आपको क्लियर हो गया होगा अभी। नेक्स्ट अगले ग्राफ पर जाते हैं। अभी इस ग्राफ पे जितना टाइम दिया है ना हमने, उतना समय हमें अगले ग्राफ पे नहीं देना पड़ेगा, क्यों आपको समझ में आ जाएगा। देखो टाइम तो बढ़ने ही वाला है, टाइम रुकने नहीं वाला है। हाँ सर ये तो पता है। अच्छा चलो इधर इस ग्राफ में क्या क्या डिस्कस किया था, स्लोप देखा था, थीटा वगैरह देखा था। अभी देखो मेरे भाई इस ग्राफ का भी स्लोप क्या होगा, इस ग्राफ का slope d y by d x मतलब d x by d t हो जाएगा, तो ये वेलोसिटी ही देने वाला है आपको, बराबर। और मुझे बताओ इस ग्राफ में स्लोप कैसा था, कांस्टेंट था। इस ग्राफ में भी स्लोप कांस्टेंट है। ये एंगल कितना, थीटा। आप अगर ये वाले एंगल्स मेजर करो ना एक्स एक्सिस के साथ वाले, ये भी थीटा है, ये भी थीटा है, तो भाई थीटा तो सेम है ना करस्पॉन्डिंग एंगल थ्योरम से। हाँ भले ही ऑब्ट्यूस है, ऑब्ट्यूस मतलब क्या, ग्रेटर देन 90 डिग्री है, बट कांस्टेंट है, थीटा कांस्टेंट है, थीटा कांस्टेंट है मतलब स्लोप कांस्टेंट है, है कि नहीं भाई, जल्दी से बताओ यार। हाँ स्लोप कांस्टेंट है, स्लोप कांस्टेंट तो वेलोसिटी कांस्टेंट, और वेलोसिटी कांस्टेंट तो इसे यूनिफॉर्म कहने में क्या हर्ज है। हाँ बोल दो सर यूनिफॉर्म भी, कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो ये वर्ड का तो मीनिंग क्लियर हो गया, यूनिफॉर्म वेलोसिटी। अभी निगेटिव एक्स एक्सिस क्यों बोल रहा है सर? अरे भाई इधर देखो, इधर स्लोप ऐसा था तो ये थीटा कांस्टेंट था ना, तो ये स्लोप is equals to क्या हो जाएगा, अभी ये ऑब्ट्यूस एंगल है, मैंने अभी अभी बताया आप लोगों को ट्रिक में कि चढ़ता हुआ ग्राफ है तो स्लोप पॉजिटिव, उतरता हुआ ग्राफ है तो स्लोप निगेटिव, तो इसमें स्लोप निगेटिव रहेगा, निगेटिव। देखो इधर पॉजिटिव था, निगेटिव है बट कांस्टेंट है, इंक्रीजिंग डिक्रीजिंग नहीं है। जब भी स्लोप की बात होगी तो सबसे पहले बात होती है पॉजिटिव निगेटिव की, पॉजिटिव निगेटिव अगर मिला तो फिर इंक्रीजिंग डिक्रीजिंग कांस्टेंट, तो ये कांस्टेंट है। और मुझे बताओ स्लोप निगेटिव है, भाई स्लोप निगेटिव है तो वेलोसिटी भी क्या होगा, निगेटिव। और निगेटिव वेलोसिटी मतलब कौन से डायरेक्शन में जाता है ऑब्जेक्ट? निगेटिव वेलोसिटी मतलब ऑब्जेक्ट जा रहा होता है लेफ्ट डायरेक्शन में, और भाई लेफ्ट डायरेक्शन मतलब निगेटिव एक्स एक्सिस होता है ना, ग्राफ तो बनाए होंगे, तो ये उसका रीजन हो गया। उम्मीद है मज़ा आ रहा होगा। अभी समझ में आया है क्या भाई? बस समझ में आ रहा है ना तो कमेंट कर देना कि हाँ सर मज़ा आ रहा है करके, ठीक है, क्योंकि मोटिवेशन मिलता है अगर आप बोलते हो ना कि सर समझ में आ रहा है, बहुत मज़ा आ रहा है, ठीक है। आप कंपेयर करो, कोई बच्चे आपके कॉलेज कर रहे होंगे, क्लास कर रहे होंगे, तो कंपेयर करो, उनको ये चीज़ें पता ही नहीं होंगी और आपको फ्री में मिल रहा है, तो उनको भी ये नॉलेज जाना चाहिए। ऐसा नहीं कि आप ही पढ़ोगे अकेले, दोस्त है ना तो उसको बताओ कि नहीं नहीं चल रहा है, नहीं आ रहा है तुझे ये, तो ये लेक्चर देख, इसमें बताया हुआ है, बहुत डेप्थ में जा रहे हैं, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं, अगला ग्राफ देखते हैं। नेक्स्ट ग्राफ दिख रहा है आपको, ऐसे जिगजैग जिगजैग दिख रहा है, तो इस ग्राफ में बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है, बहुत ज़्यादा टेंशन नहीं लेना है इस ग्राफ में। देखो पहले तो, हाँ, और ये ग्राफ भी किसका है, एक्स टी का है, ठीक है। अभी ऑसिलेटरी मोशन मतलब क्या होता है? ऑसिलेटरी मोशन मतलब क्या है? टू एंड फ्रो मोशन। झूला होता है, झूला क्या कहते हैं यार उसे, क्या कहते हैं भाई उसे इंग्लिश में, याद नहीं आता है यार कभी कभी, झूला ही लिख देता हूँ यार। चलो, झूला होता है ना, झूला कैसे घूम रहा होता है, मान लो नागपंचमी होता है ना, नागपंचमी में झूला खेलते हो ना, कहता का नहीं जोका, बस तेज। अभी उसको ऐसे घूम रहा होता है ना, टू एंड फ्रो मोशन मतलब क्या, जिस पाथ से जा रहा है उसी पाथ से वापस आएगा, जिस पाथ से जा रहा है उसी पाथ से वापस आएगा। झूले को अगर ऐसे पीछे से छोड़ दो, ऐसे नहीं भाई, ऐसे, हाँ ऐसे छोड़ दो तो ऐसे आगे जाएगा फिर पीछे आएगा, टू फ्रो। पेंडुलम भी तो ऐसे ही घूमता है घड़ी का, उसे हम लोग ऑसिलेटरी मोशन कहते हैं। मतलब पहले पॉजिटिव में जाएगा, फिर कम होगा निगेटिव में, फिर पॉजिटिव, फिर निगेटिव, इसे हम लोग क्या कहते हैं, टू एंड फ्रो मोशन, और उसे ऑसिलेटरी मोशन कहा जाता है। दिख रहा है क्या? देखो पहले ऊपर फिर नीचे, ऊपर फिर नीचे, मतलब उसी पोजीशन के अलोंग, किसके अलोंग, उसी पोजीशन के अलोंग घुमा जा रहा है। समझ में आ रहा है आपको? ये होगा उसी पोजीशन के अलोंग घुमा जा रहा है, ठीक है। और ध्यान रखना इसमें क्या होता है, स्लोप की चीजें, इसमें स्लोप क्या होता जा रहा है देखो, <clears throat> इसमें स्लोप पहले तो पॉजिटिव फिर निगेटिव, स्लोप मतलब पॉजिटिव टू निगेटिव हो रहा है और फिर निगेटिव टू पॉजिटिव हो रहा है, मतलब कंटिन्यूअसली चेंज हो रहा है ना। ग्राफ कैसे दिख रहा है आपको, जिगजैग ग्राफ दिख रहा है। कैसा ग्राफ दिख रहा है बेटा, जिगजैग दिख रहा है, मतलब स्लोप कंटिन्यूअसली चेंज हो रहा है ना। अच्छा सर इसमें वेलोसिटी, इसमें वेलोसिटी वगैरह निकालने वाला क्वेश्चन नहीं आता, टेंशन मत लो, ठीक है। बस याद रखना है ऐसा ग्राफ कौन से मोशन का है। ऐसा ग्राफ मतलब slope continuously positive negative positive negative, मतलब क्या, वेलोसिटी कभी इधर कभी इधर, इधर चला मैं उधर चला, बस यही है। इसे ही हम लोग क्या कहते हैं, ऑसिलेटरी मोशन कहते हैं, ठीक है। नेक्स्ट, ये ग्राफ अच्छे से समझ लो, कुछ नहीं है, छोड़ दो उसको उधर ही। ऑब्जेक्ट परफॉर्मिंग ऑसिलेटरी, अच्छा ये ऑसिलेटरी नहीं है भाई, ये ऑसिलेटरी नहीं है, गलती से हो गया है, नॉन यूनिफॉर्म मोशन है ये, प्रिंटिंग मिस्टेक हो गया ये। Object performing non uniform motion, ठीक है। नॉन यूनिफॉर्म मोशन कैसे समझ में आया? एक्चुअली उस ग्राफ में बहुत ज़्यादा खिचड़ी कर रखी है, इसलिए आपको समझ में नहीं आ रहा है, ठीक है। वो ग्राफ है कैसा पता है क्या? एक्चुअल में आप बुक में भी देखोगे तो ये एज इट इज बुक का ही कॉपी पेस्ट किया हुआ ग्राफ है, इस वजह से आपको समझने में थोड़ा दिक्कत हो रहा है। इस तरह का ग्राफ है, ठीक है। <clears throat> सर ये नॉन यूनिफॉर्म मोशन कैसे वो बता दो बस पहले। हाँ बताता हूँ। अभी ये ग्राफ कर्व है, ठीक है, कर्व है तो हमें स्लोप देखना बहुत ज़रूरी है। पहले तो क्या देखना ज़रूरी है? स्लोप देखना बहुत ज़रूरी है हमें इसमें। अभी ध्यान दीजिए स्लोप कैसे देखोगे यहाँ पे आप, ये हो क्या रहा है यार, चलो जब भी इस ग्राफ का स्लोप देखेंगे तो पहले तो देखेंगे पॉजिटिव है कि निगेटिव है। स्लोप मतलब क्या, टेंजेंट ड्रॉ कर दो बेटा। क्या करो बेटा, टेंजेंट ड्रॉ करो। इस पॉइंट पे एक बार टेंजेंट ड्रॉ करेंगे, यहाँ पर एक बार करेंगे, यहाँ पे टेंजेंट ड्रॉ किया तो यहाँ पे स्लोप कितना हो गया बेटा, यहाँ पे स्लोप हो गया जीरो, ठीक है। यहाँ पे टेंजेंट ड्रॉ कर दो, ये टेंजेंट ड्रॉ की तो ये एंगल थीटा मेजर किया जाएगा। यहाँ पे एक टेंजेंट ड्रॉ करो, ऐसा टेंजेंट हो जाएगा तो ये एंगल थीटा मेजर किया जाएगा। मुझे बताओ यहाँ पर भी स्लोप है, पॉजिटिव है, ठीक है, इधर भी स्लोप है, पॉजिटिव है, क्योंकि एक्यूट एंगल मिल रहा है ना। लेकिन मुझे बताओ यहाँ पे एंगल जीरो था, फिर थोड़ा बढ़ा, फिर और थोड़ा बढ़ा, मुझे बताओ थीटा बढ़ रहा है ना, थीटा इंक्रीज हो रहा है कि नहीं हो रहा है? हाँ, भले ही स्लोप पॉजिटिव है बट पॉजिटिव इंक्रीजिंग स्लोप कहेंगे हम लोग इसे। अभी तक कांस्टेंट क्यों था वो देखा था, क्योंकि एंगल कांस्टेंट था। यहाँ पे स्लोप पॉजिटिव भले ही है बट पॉजिटिव कैसा है, इंक्रीजिंग है। अच्छा ठीक है सर, पॉजिटिव इंक्रीजिंग है, इसके बाद क्या होगा ध्यान देना है। पॉजिटिव इंक्रीजिंग के साथ साथ ये वेलोसिटी भी बढ़ रहा है ना। मुझे बताओ velocity increasing with respect to time कैसे पता चला? क्योंकि स्लोप भी तो बढ़ रहा है।
स्लोप भी तो बढ़ रहा है। सर कैसे बताओ फिर वेलोसिटी बढ़ रहा है? अरे भाई एक्स टी ग्राफ का स्लोप क्या देगा? एक्स टी ग्राफ का स्लोप क्या देगा आपको? एक्स टी ग्राफ का स्लोप आपको वेलोसिटी देगा। और अगर स्लोप बढ़ रहा है तो वेलोसिटी भी बढ़ रहा है, और स्लोप पॉजिटिव है तो वेलोसिटी बढ़ रहा है पॉजिटिव के साथ साथ, मतलब इधर राइट डायरेक्शन में बढ़ रहा है। समझ में आया? मजा आया होगा अभी। अभी देखो, when object performing non uniform motion, motion तो है, नॉन यूनिफॉर्म कैसे समझा, कैसे समझ में आया नॉन यूनिफॉर्म है? सर वो हमें समझ में आया स्लोप से। तो देखा स्लोप कितना इंपॉर्टेंट है। तो यही चीज़ आपको दिया हुआ है, ठीक है। आप देख सकते हो पेज नंबर 32 पर, थोड़ा सा ही पार्ट है बट हमने बहुत ज़्यादा डेप्थ में उसे पढ़ लिया है, ठीक है। चलो, तो इस लेक्चर में अगर थोड़ा भी दिक्कत लग रहा होगा, प्रॉब्लम लग रहा होगा, तो फिर से लेक्चर देखना, बहुत इंपॉर्टेंट लेक्चर है। आगे एक्सेलरेशन पढ़ेंगे अगले लेक्चर में कल के, तो उसमें भी ये चीज़ें यूज़ होने वाली है। तो चलो, मैं सत्यम भंडारी यही रुकता हूँ, हम लोग मिलेंगे अगले लेक्चर में। वीडियो को लाइक करना, शेयर करना अपने दोस्तों तक और चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। चलो, thank you everyone, bye bye, take care.